बढ़ती हुई आवादी मुशलमानों का जितना खत्रा नहीं है उससे जादा खत्रा कट्टरपंथी सोंच से है अगर किसी को खुदा की वादत करनी है उसके लिए खुदा को जोर जोर से चिला करके थोरे करना पड़ता है सर्जिल इमाम जैसा कट्टरवादी सोंच जो भारत को टुक्रे टुक्रे करने की सोंच बनाए सोंच भारत के लिए खत्रा पैदा कर रहा है और देश को इसके लिए गंधिर होने की जोगा पीकर के बहाने, लोग भारत में अपनी नीतियों को थोपने की कोशिश कर रहे हैं, जो लोग कर रहे हैं, उनकी मानसिक्ता कुछ और है, नाम है इबादता। बढ़ती हुई आवादी मशलमानों का जितना खत्रा नहीं है, उससे ज़्यादा खत्रा कट्टरपंथी सौच से है, वो कट्टरपंथी सौच जो मुर्तुजा के रूप में, गोरकपुर में, मंदिरों पर आतंकी हमले करें, सरजिल इमाम जैसा कट्टरवादी सौच जो भारत को टुकरे टुकरे करने की सौच बनाए, जो सरजिल इमाम के तरह ही हिजाब आंदोलन करे, अजो C.A. कानून के तहट आंदोलन को बिशात बाताबरन बनाए, ये सौच भारत के लिए खत्रा पैदा कर रहा है, और देश को इसके लिए गंभीर होने की जोगा है, देखें, लॉड़ी स्पीकर पर राज़नित नहीं हो रही है, लॉड़ी स्पीकर के बहाने, लोग भारत में अपनी नीतियों को थोपने की कोशिश कर रहे हैं, ध्वनी पर्दुशन, बायू पर्दुशन, सब के लिए सरकार ने कानून बनाया है, और उस कानून को सब को मानना चाहिए, अगर यहां तो हिजाब के लिए कानून बनता है, कोट कहता है, उसको भी हम नहीं मानते। जो हमें अच्छा लगता, उस कानून को मानते, जो अच्छा ने लगता, कानून को नहीं मानते। दुनिया के कई मुसलिम देश हैं जो धोनी बिस्तारक यंत्र से सबेरे को जो पढ़ा जाता है आवाज होती है जो दूसरों का निंद हराम करते वो नहीं होता उसकी इजाज़त नहीं है अगर किसी को खुदा की अबादत करनी है उसके लिए खुदा को जोर जोर से चिला करके थोड़े करना पड़ता है ये जो लोग कर रहे हैं उनकी मानसिक्ता कुछ और है नाम है अबादत का यही मेरी इश्वर से भी प्राथना है प्राथना उनको सद्बुधि दे है जो लोग भारत के समाजिक सम्रस्ता को बिगारने की कोशिश कर रहे हैं उनको सद्बुधि दे है कर दो कर दो कर दो एम हम है अबादत के सम्रस्ता पता है